नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा धनु राशि जनवरी 1965 में एक, दो और तीन, तीन दिन के अंदर जो भी जन्म हुआ है उनकी धनु राशि आई है। 1965 के बारे में बात करें, उस दिन चंद्र धनु राशि का था और यहाँ जनवरी के अंदर 1965 के बारे में बात करेंगे। धनु राशि वालों के लिए गुरु के घर की राशि है और तीन दिन जो भी व्यक्ति पसंद जन्म हुआ है उनका पास्ट कैसा रहा, प्रेजेंट कैसा रहा और आगे फ्यूचर कैसा रहेगा, उसके ऊपर संक्षिप्त में बात करेंगे। हाइलाइट्स डालेंगे, ज्योति डालेंगे, प्रकाश डालेंगे। ज्योतिष का मतलब है प्रकाश डालना, खाली एक प्रिडिक्शन किया जाता है, हंड्रेड परसेंट कोई श्योर नहीं है दुनिया के अंदर, नहीं तो हम सब आप भगवान हो जाते हैं। तो यहाँ एक प्रिडिक्शन है, एक हाईलाइट से, ये तो हमारे साथ हुआ ही नहीं, ये तो गलत बोल रहे हैं आप, वो हम गलत सही वो बात नहीं है। यहाँ खाली एक आपको ज्योतिष के बारे में जानकारी देने का हमारा प्रयास है। तो यहाँ बात करेंगे धनु राशि वालों के लिए, सूर्य और चंद्र दोनों आपकी राशि में बैठे हुए हैं, लगन कुंडली में, मतलब राशि कुंडली जो है चंद्र कुंडली, उसके अंदर सूर्य भी बैठा है और चंद्र भी बैठा है। और जब भी सूर्य और चंद्र साथ में बैठ जाते हैं तो अमावस्या योग बन जाता है। अमावस का मतलब होता है अंधेरा। तब चंद्र जो होता है बहुत ही क्षीण हो जाता है, वो आकाश में आपको कहीं भी नजर नहीं आएगा। तो यहाँ ऐसे व्यक्ति पर्सन को इनका जो मन रहता है वो कहीं छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर वो मायूस हो जाते हैं, नर्वस हो जाते हैं, कहीं ना कहीं नेगेटिव थॉट्स आ जाती है, विवेरिक माइंड होता है, माइंड अपसेट हो जाता है। तो ये एक आपको समस्या आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि चंद्र सूर्य अमावस्या योग बनता है। अमावस का मतलब होता है पूरा अंधेरा छा जाना। जैसे अमावस के दिन आप देख सकते हो आकाश में जरा भी आपको रोशनी नजर आएगी बिल्कुल नहीं। तो ये अमावस का मतलब आपको कहीं ना कहीं भाग्य से आपको एक स्टेप थोड़ा आपको लग रहा है कि हमारा यहाँ थोड़ा नसीब कम हो गया, लेकिन यहाँ एक आपका प्लस पॉइंट बहुत अच्छा बन रहा है। जैसे गुरु यहाँ दोनों प्लैनेट्स को अपनी नवम दृष्टि से देख रहा है, तो ये जब गुरु ये दोनों प्लैनेट्स को देखता है नवम नज़र से, तो ये दोनों प्लैनेट्स के अंदर एक ताकत आ जाती है, क्योंकि गुरु की दृष्टि में अमृत माना गया है। शास्त्र के अंदर गुरु की जो दृष्टि है वो बहुत ही शुभ गिनी गई है, अति शुभ गिनी गई है, और वो अमृत जैसी दृष्टि का उसको पुरवार किया गया है, उसका नाम दिया गया है।
तो यहाँ गुरु चंद्र और सूर्य को देखते हैं तो बल मिलता है और ये सूर्य आपके भाग्य का भी स्वामी है। तो यहाँ कहीं ना कहीं एक बार आपकी हार होगी, लेकिन दूसरी बार जब आप एफर्ट करोगे तो आपको, आपने किया होगा और अभी भी करेंगे तो आपको उसमें सफलता यहाँ हंड्रेड परसेंट भगवान की दया से मिल सकती है। तो ये एक गुरु का पॉइंट आपको बहुत बढ़िया चल रहा है। शनि भी बहुत बढ़िया जगह पे बैठा आपका, थर्ड हाउस में शनि बैठा, हालाँकि शनि भाग्य स्थान को देख रहा है और गुरु को नीच की नज़र से देख रहा है। यहाँ थोड़ा गुरु मार खा गया। जब शनि की नज़र पड़ती है तो भल भले जो भी ग्रह है वो वहाँ उसकी गति रुका देता है। तो यहाँ आपको आपकी सम, अपने अभ्यास के अंदर, स्टडी के अंदर काफ़ी समस्या आपको देखने को मिल सकती होगी, मिली होगी। आपकी उम्र ज़्यादा है, अभी तो 65 का बॉन्ड है, मतलब ऑलमोस्ट आप 50 पार कर चुके हो। तो आपने स्टडी में भी आपको समस्या देखने को मिली होगी, संतान में भी समस्या देखने को मिली होगी, और आपके जो एक सिक्स्थ सेंस है, जो बुद्धि है, वो कहीं ना कहीं आपको जो डिसीज़न लेना है वहाँ कहीं ना कहीं आपकी गलती हो गई। जो डिसीज़न जो राइट टाइम को आपको लेना था वो आपने लिया नहीं और गलत डिसीज़न लेके आपने बहुत सारे काम आपके उल्टे भी यहाँ किए होंगे। ये खाली चंद्र कुंडली है, एसेंडेंट आपके पास है, लगन कुंडली आपके पास है, हम खाली हाईलाइट्स डाल रहे हैं। मैं सही हूँ, मैं ही हंड्रेड परसेंट सही हूँ, ऐसा नहीं है। ये खाली आपको बताना है, खाली इसके बारे में चर्चा करनी है। तो ये हो सकता है, ऐसा ही हुआ है, ऐसा हम नहीं कभी बोल सकते। तो यहाँ कहीं ना कहीं शनि की नज़र ने गुरु को पूरा डाउन, और गुरु आपकी कुंडली में लग्न का भी स्वामी है और खुद फोर्थ हाउस का स्वामी है, तो यहाँ आपको स्ट्रगल ज़्यादा देखने को मिलेगी। जो आम आदमी स्ट्रगल करके आगे आते हैं उससे आपको काफ़ी हद तक स्ट्रगल देखने को मिली होगी। मेहनत का आपका जीवन रहा होगा, आपको घर में भी तकलीफ़ें रही होगी, घर के मतलब रहने में, जो मकान में, जो घर में आप रह रहे हो तो आपको बार-बार चेंज करना पड़ सकता है या भाड़े के घर में रहना पड़ सका होगा। लेकिन अभी जो आपकी उम्र है उसके हिसाब से धीरे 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 लाइफ आपकी 40, 36, 37, 38, 40 के बाद आपकी सेट हुई है, तब तक तो आपको स्ट्रगल समस्या देखने को यहाँ मिली होगी। तो ये एक पॉइंट बन जाता है आपका। ये कुंडली में सबसे बड़ा राजयोग बनता है। शुक्र आपका ट्वेल्थ हाउस में बैठा है और राहु सिक्स्थ हाउस में बैठा है। तो ये राहु आपको <clears throat> बहुत बड़ी समय आने पे आपको 50 के बाद, जैसे 42, 43 के बाद राहु की एक उम्र चालू होती है, तो ये राहु ने आपको बहुत अच्छा खासा हिसाब दिया होगा और अभी भी देगा।
अभी भी ऐसा नहीं है कि जब 42 43 के बाद ये जो राहु है, ये वृषभ राशि का राहु, ऊंच का राहु है, आपका राहु ऊंच का आया हुआ है, कोई मामूली राहु लेके आप नहीं आए। 65 का बॉन्ड, भले भले जो तुरम खान जो है पैसों में जिसका नाम है, वो 65 के बॉन्ड वाले, ये तो कहाँ मार खाएंगे कुंडली आपकी कि शनि की नज़र यहाँ पड़ गई और एक थोड़ा अमावस्या का योग आ गया, इसके हिसाब से आपको स्ट्रगल ज़्यादा देखने को मिले। लेकिन आपकी अगर जन्म कुंडली में थोड़े दूसरे दुर्योग बैठे हुए, जैसे ये तो राशि कुंडली है, जन्म कुंडली कैसी बैठी है उसके ऊपर दारोमदार है और, और दशा अंतर्दशा सब उसके ऊपर डिपेंड होती है, तो उसके हिसाब से भी आगे का प्रिडिक्शन आपका देखा जाए। लेकिन अभी जो बात करेंगे एट प्रेजेंट आपकी कुंडली में अभी गुरु यहाँ फोर्थ हाउस में चल रहा है, तो ये टाइम आपके लिए बहुत ज़बरदस्त है, बहुत बढ़िया है। कुछ ना कुछ नया हिसाब बैठने वाला है आपका, नया कामकाज कुछ ना कुछ सेट होगा, कुछ प्लानिंग कर रहे हो, कुछ सोच रहे हो, तो ये टाइम बहुत ही अप्रोप्रिएट है, उसको पकड़ के आगे निकल जाओ, क्योंकि ये टाइम में अभी सेट सब होने वाला है। आप जो चाहोगे वो सेट होगा। अभी आपके ऊपर दारो, आप कितनी सोच रखते हो, कितना बड़ा आप सोचते हो, बड़ा मेरे जो वर्ड्स है उसको बराबर ध्यान से सुनिए, बड़ा, क्योंकि राहु को बड़ा चाहिए। आपके जो हमेशा गोल्स और ड्रीम्स जो रहे वो बड़ी सोच के लिए रहे, बड़ा सोचने का, बड़ा पैसे, बड़ी बातें, बड़े लोग जो करते वो राहु करवाता है। यहाँ केतु बैठा है, जबरदस्त राजयोग है। ट्वेल्थ हाउस में केतु आदमी को मोक्ष मिलता है, मृत्यु के बाद ऐसे व्यक्ति को मोक्ष प्रदान होता है। और शुक्र बारहवें स्थान में बैठा है, बारहवां शुक्र जिसका होता है वो लग्जरियस लाइफ जीते हैं। ये तो आपकी 42, 45, 46 के बाद आपकी जीवन चालू हुआ है, तब तक तो समस्या संघर्ष इतने देखने को मिले कि हमने बहुत पापड़ बेले तब जाके हम यहाँ बैठे। वो आपको यहाँ लोगों को कहावत आप सुना सकते हो। तो ये अभी टाइम एट प्रेजेंट जो टाइम चल रहा है 24/11 के बाद ये गुरु जैसे मार्गी होगा, यहाँ अपने आप को ऐसी सेटिंग होगी बिजनेस की, ऐसा कोई काम आपका सेट होगा, आपने सोचा नहीं होगा, ऐसा कोई बड़ा हिसाब आपको भी मिल सकता है, कोई बड़ी सेटिंग हो सकती है, बड़ा प्लानिंग हो सकता है, बड़ा काम, बड़ा धंधा, बड़ी जॉब आपको यहाँ मिल सकती है। इसलिए Dhanu Rashi 1 2 3 जनवरी 1965 जो बर्थ वाले हैं उनके लिए खाली एक हाईलाइट्स हमने डाली है। अच्छे रहो, खुश रहो, खूब आगे बढ़ो और खूब पैसे कमाओ।